नमस्कार दोस्तों, मैं Khetaram Meghwal Tech Samundra में एक बार फिर से आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों आज का हमारा video का टॉपिक कंप्यूटर से रिगार्डिंग है और video का टॉपिक भी ज़्यादा बड़ा नहीं है, सो video भी ज़्यादा बड़ा नहीं होने वाला। लेकिन दोस्तों video के टॉपिक को आगे बढ़ाने से पहले यदि मेरा आज का ये टॉपिक आपको पसंद आए तो video को लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करें। और यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं या फिर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद बेल का एक आइकॉन आएगा, उस बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए ताकि मेरे जो फ्यूचर के आने वाले जो वीडियो है उनका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और आप इजीली उस वीडियो को वॉच कर सकें। तो दोस्तों यदि आप कोई ऑफिस वर्क या बिजनेस कर रहे हैं तो आपने कई बार फेस किया होगा कि अचानक से आपके सामने कुछ ऐसे अर्जेंसी वाले वर्क आ जाते हैं जिनको जल्द से जल्द खत्म करना बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। और ऐसे में जरा सोचिए वो वर्क कंप्यूटर के टाइपिंग से रिगार्डिंग हो तो आप क्या करोगे। स्वाभाविक है आप फटाफट से टाइपिंग करके उस वर्क को जल्द से जल्द खत्म करने का ट्राई करोगे। लेकिन दोस्तों इसी हड़बड़ाहट में कई बार हमारे कीबोर्ड की कुछ ऐसी की प्रेस हो जाती है जिनके कारण कंप्यूटर में बहुत से प्रॉब्लम क्रिएट हो जाते हैं। इन्हीं प्रॉब्लम में से एक प्रॉब्लम है कंप्यूटर स्क्रीन का ब्लैक एंड व्हाइट होना, और जिसका सॉल्यूशन बहुत ही छोटा सा होता है लेकिन हमें मालूम ना होने के कारण वो प्रॉब्लम बहुत बड़ी लगती है। तो दोस्तों उसका एक ही सॉल्यूशन है कि जब आप टाइपिंग कर रहे होते हैं तो उस दौरान विंडोज की, कंट्रोल की और सी की, ये तीनों एक साथ जब प्रेस हो जाती है तब उसका जो कंप्यूटर का स्क्रीन है वो ब्लैक एंड व्हाइट हो जाता है। और जब आप उसको नॉर्मल वर्क में लाना चाहते हैं तो उसी की को दोबारा से प्रेस करोगे तो आपका जो कंप्यूटर है नॉर्मल वर्क में आ जाएगा। यानी कि आपको दोबारा से कंट्रोल, विंडो और सी ये तीनों की एक साथ प्रेस करनी है। तो दोस्तों ये एक छोटी सी प्रॉब्लम थी जो कि मेरे एक व्यूअर्स ने मुझे रिक्वेस्ट किया था कि सर मेरे पीसी में एक ऐसा प्रॉब्लम हो गया है तो इसको मैं कैसे सॉल्व करूँ। तो दोस्तों मैंने सोचा कि फ्यूचर में आप लोगों के साथ ऐसा हो जाए तो आप लोगों को इसका सॉल्यूशन ऑलरेडी पता हो और आप इस प्रॉब्लम को काफ़ी आसानी से सॉल्व कर सको। इसके लिए मैंने इस वीडियो को शेयर किया। I hope आप लोगों को काफ़ी अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा और आपने इस वीडियो को काफ़ी एंजॉय किया होगा। तो दोस्तों इसी के साथ इस वीडियो के टॉपिक को यहीं पे क्लोज करते हैं। नई वीडियो में मिलेंगे एक नई मजेदार टॉपिक के साथ। तब तक के लिए खुश रहे। जय हिंद, जय भारत।